Hello guys, welcome to the JK Study Online. Guys, मैं लेके आया हूँ आपके लिए Know Your District का पार्ट सेकंड। पार्ट फर्स्ट में हमने श्रीनगर डिस्ट्रिक्ट को डिस्कस किया था, उसके रिलेटेड जितने भी एमसीक्यूज़ हो सकते थे। इस वीडियो में हम जो हमारा लेक्चर सेकंड रहेगा, इसमें हम कुछ इम्पोर्टेंट ऑब्जेक्टिव्स जो कि Samba district से हैं उनको डिस्कस करने की कोशिश करेंगे। और गाइज, अगर आपने अभी तक श्रीनगर यानी हमारे फर्स्ट लेक्चर को नहीं देखा है Know Your District के, तो मैं आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, जहां जाके आप उसको वॉच कर सकते हैं। श्रीनगर डिस्ट्रिक्ट से रिलेटेड बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस थे ये जो थे, जैसे मैं आपको दिखा पा रहा हूँ, यहाँ से हमने बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस थे जो डिस्कस किए थे। और साथ में हम, मैं आपको बता दूं कुछ इस, अ, जो श्रीनगर डिस्ट्रिक्ट से रिलेटेड कुछ डाउट्स रहे थे कैंडिडेट्स के, वो मैं इस वीडियो के लास्ट में मैं आपको, अ, क्लियर कराने की कोशिश करूंगा। और वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखना, अ, क्योंकि ये आपके लिए बहुत इंफॉर्मेटिव होने वाली है। Samba district, इसको मैंने लगभग जो भी क्वेश्चंस बन सकते हैं Samba के, वो मैंने सभी कवर किए हैं। ठीक है, तो गाइस वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को हिट कर लेना, ताकि हमारी तरफ से जैसे ही वीडियो अपलोड हो तो आपको उसकी नोटिफिकेशन मिलती रहे। ठीक है, तो गाइस वीडियो को शुरू करते हैं। आज का हमारा फर्स्ट इंपॉर्टेंट एमसीक्यू है, Who was the founder of Samba district? Samba district के फाउ-, अ, जो फाउंडर हैं वो कौन है? तो ऑप्शंस हैं राय संधू, ऑप्शन बी है सुचेत सिंह, ऑप्शन सी है मालदेव और ऑप्शन डी है रंजीत देव। ठीक है, तो फोर ऑप्शंस में से अगर आपको इसका राइट है आता है तो आप गेस कर सकते हैं। मैं आपको बता दूं इसका राइट रहेगा ऑप्शन सी यानी मालदेव। ठीक है, मालदेव को माना जाता है कि वो फाउंडर ऑफ Samba district है। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है Samba was established in which AD. ठीक है, आपको सिंपली पूछा है कि जो Samba district है वो कब बनी थी। ऑप्शंस हैं 1857 में, ऑप्शन बी है 1400 में, या फिर 1800 में, या फिर 1303 में। ठीक है, तो आई होप अगर आपको इसका गेस आता है तो आप कर सकते हैं। मैं आपको बता दूं इसका राइट रहेगा ऑप्शन बी यानी 1400 एडी में Samba district जो थी वो स्टैब्लिश हो गई थी। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Who was the found, uh, younger brother of Gulab Singh? इनमें से जो यंगर ब्रदर थे गुलाब सिंह के, उनका क्या नाम था? क्या उनका नाम राजा पृथ्वीपाल था, क्या उनका न-, नाम मालदेव था, क्या उनका नाम सुचेत सिंह था, या फिर इनमें से कोई भी नहीं। ठीक है, आई होप आपको इसका राइट आंसर आता होगा। अगर नहीं आता है तो मैं आपको बता दूं ऑप्शन सी बिल्कुल राइट रहेगा, यानी सुचेत सिंह। सुचेत सिंह जी जो थे वो थे गुलाब सिंह के यंगर ब्रदर। ठीक है, ऑप्शन सी बिल्कुल राइट रहेगा। ठीक है, क्वेश्चन सेकंड में अगर आपको डाउट रहता है तो याद रखना ये Samba district नहीं बनी थी, एज ए Samba रीजन जो जो था उस टाइम पे वो स्टैब्लिश हुआ था। ठीक है, ये याद रखना। Samba district तो बहुत बाद में जाके बनती है, वो भी हम आगे डिस्कस कर लेंगे। ठीक है, इसके बाद है question number four, when did Suchet Singh become Raja of Samba and Banderlata. ठीक है, तो जो सुचेत सिंह थे ये कब बने थे राजा ऑफ Samba और साथ में बांदरलता के? तो ऑप्शंस हैं 1800 में, ऑप्शन बी है 1810 में, ऑप्शन सी है 1822 में और ऑप्शन डी है 1834 में। तो मैं आपको बता दूं क्वेश्चन नंबर फोर का हमारा राइट रहेगा ऑप्शन सी। ठीक है, 1822 में सुचेत सिंह जो थे वो राजा ऑफ Samba और साथ में बांदरलता बने थे। तो ऑप्शन सी बिल्कुल राइट रहेगा क्वेश्चन नंबर फोर का। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है who was the Raja of Samba in 1816 AD. 1816 में राजा ऑफ Samba कौन थे? ठीक है, ऑप्शंस हैं सुचेत सिंह, ऑप्शन बी है रंजीत सिंह, ऑप्शन सी है हरिदेव और ऑप्शन डी है गुलाब सिंह। आप राइट आंसर गेस करके बता सकते हैं। आई होप आपको इसका आंसर आता होगा। अगर नहीं आता है तो मैं आपको बता दूं क्वेश्चन नंबर फिफ्थ का राइट रहेगा हरिदेव। ठीक है, हरिदेव जो थे वो 1816 एडी में राजा ऑफ Samba थे। इसी पीरियड में जो Samba था वो जम्मू की सुप्रीमेसी में आ गया था। ठीक है, याद रखना। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number six, who established 22 mandis in Samba. Samba में 22 मंडीज जो थी वो किसने एस्टेब्लिश की थी? ऑप्शंस हैं सुचेत सिंह, ऑप्शन बी है हरिदेव, ऑप्शन सी है मालदेव, ऑप्शन डी है गुलाब सिंह। तो आई होप इस आपको इसका राइट आंसर जो है वो आता होगा। तो मैं आपको बता दूं इसका राइट रहेगा ऑप्शन ए यानी सुचेत सिंह। ठीक है, सुचेत सिंह के टाइम पे ही उन्होंने एस्टेब्लिश की थी यहाँ पे 22 मंडीज। ठीक है, तो ऑप्शन ए बिल्कुल राइट रहेगा क्वेश्चन नंबर सिक्स का। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवन हमारा, who built Samba fort in 1822 AD. ठीक है, आपको पूछा गया है कि इनमें से किसने Samba फोर्ट को बनाया था 1822 एडी में। ऑप्शंस हैं A Hari Haridev, B Suchet Singh, option C है रंजीत सिंह, ऑप्शन डी है गुलाब सिंह। आप राइट आंसर गेस करने की कोशिश करो।
आई होप अभी तक आपने राइट आंसर्स कमेंट कर दिए होंगे। तो गाइज मैं आपको बता दूं क्वेश्चन नंबर सेवन का राइट रहेगा ऑप्शन सी यानी रंजीत सिंह। ठीक है, रंजीत सिंह ने ही 1822 एडी में Samba फोर्ट को बनाया था। फिर उसके बाद हम देखते हैं कि सुचेत सिंह को यहाँ का राजा बना दिया जाता है Samba का और साथ में बांदरलता का, जो हमने क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर में पढ़ा। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Who annexed Samba in 1846 AD? ठीक है, Samba को किसने एनेक्स्ड कर लिया था 1846 एडी में? तो आप देख सकते हैं ऑप्शंस हैं गुलाब सिंह, रंजीत सिंह, सुचेत सिंह और साथ में हरिदेव। तो मैं आपको बता दूं क्वेश्चन नंबर एट का राइट रहेगा ऑप्शन ए। ठीक है, यानी गुलाब सिंह ने Samba को 1846 एडी में एनेक्स कर लिया था। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number nine, Samba was known for its. ठीक है, Samba को जाना जाता है अपनी स्प्रिंग्स के लिए, क्या मंडीज के लिए, लेक्स के लिए, या फिर इनमें से कोई भी नहीं। तो मैं आपको बताऊं क्वेश्चन नंबर नाइन का राइट रहेगा ऑप्शन बी। ठीक है, Samba को उसकी ट्वेंटी टू मंडीज के लिए जाना जाता है। ठीक है, तो ऑप्शन बी बिल्कुल राइट रहेगा क्वेश्चन नंबर नाइन का। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है which city of J and K is known as city of sheets. ठीक है, कौन जे एंड के की ऐसी कौन सी सिटी है जिसको सिटी ऑफ शीट्स के नाम से जाना जाता है? क्या वो जम्मू सिटी है, क्या वो अनंतनाग सिटी है, क्या वो Samba सिटी है, या फिर कठुआ? तो मैं आपको बता दूं क्वेश्चन नंबर टेन का भी राइट रहेगा ऑप्शन सी, यानी Samba डिस्ट्रिक्ट को ही माना जाता है कि ये सिटी ऑफ शीट्स है। ठीक है, तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number eleven, when did Samba came into existence as a district? ठीक है, Samba एज ए डिस्ट्रिक्ट कब एग्जिस्टेंस में आया ये पूछा गया है आपसे। ठीक है, ऑप्शंस है अक्टूबर 200 में, ऑप्शन बी है अक्टूबर 1986 में, ऑप्शन सी है अक्टूबर 2006 में और ऑप्शन डी है अक्टूबर 2001 में। तो मैं आपको बता दूं क्वेश्चन नंबर इलेवन का राइट रहेगा ऑप्शन सी, यानी अक्टूबर 206 में, 2006 में Samba जो था वो एग्जिस्टेंस में आया था। अगर एग्जैक्ट डेट पूछी गई होगी तो 27 अक्टूबर 2006, ठीक है, याद रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन है which district is known as land of Rajput warriors. इसमें से कौन सी डिस्ट्रिक्ट है जिसको लैंड ऑफ राजपूत वॉरियर्स के नाम से जाना जाता है? तो ऑप्शंस हैं A Udhampur, B Kathua, C Poonch और डी Samba. तो मैं आपको बता दूं इसका भी राइट रहेगा ऑप्शन डी, यानी Samba district को ही जाना जाता है as land of Rajput warriors. ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है question number thirteen, who is known as saviour of Kashmir? किसको सेवियर ऑफ कश्मीर के नाम से भी जाना जाता है? क्या वो ब्रिगेडियर राजेंद्र सिंह हैं, क्या वो जनरल चैन सिंह हैं, क्या वो ब्रिगेडियर सुखविंदर सिंह हैं, या फिर इनमें से कोई भी ऑप्शन राइट नहीं है? तो मैं आपको बता दूं क्वेश्चन नंबर थर्टीन का राइट रहेगा ऑप्शन ए, यानी ब्रिगेडियर राजेंद्र सिंह। ठीक है, राजेंद्र सिंह को ही सेवियर ऑफ कश्मीर के नाम से जाना जाता है। और मैं आपको बता दूं ब्रिगेडियर राजेंद्र सिंह के नाम पे जम्मू यूनिवर्सिटी में एक ऑडिटोरियम भी है, वो अगर आप जम्मू यूनिवर्सिटी कभी विज़िट किया होगा तो वहाँ पे देखा होगा। ठीक है, तो चलते हैं नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन की ओर। Who was the first recipient of gallantry award Mahavir Chakra of independent India? आपसे पूछा गया है कि इनमें से फर्स्ट रेसिपिएंट कौन थे गैलेंट्री अवार्ड महावीर चक्रा के इंडिपेंडेंट इंडिया के। ठीक है, ऑप्शंस हैं जनरल जोरावर सिंह, ऑप्शन बी है ब्रिगेडियर राजेंद्र सिंह, ऑप्शन सी है ब्रिगेडियर चैन सिंह और ऑप्शन डी है नन ऑफ these. इनमें से कोई भी ऑप्शन राइट नहीं। तो मैं आपको बता दूं क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का राइट रहेगा ऑप्शन बी, यानी ब्रिगेडियर राजेंद्र सिंह। जो राजेंद्र सिंह थे इनको महावीर चक्रा भी मिला था और ये इंडिपेंडेंट इंडिया के फर्स्ट रेसिपिएंट थे, याद रखना। ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है ये आपके स्टैटिक पॉइंट ऑफ व्यू से भी और Samba district में भी, क्योंकि ये Samba के ही रहने वाले थे। और जहाँ तक बात है ऑप्शन ए जनरल जोरावर सिंह, तो इनको तो आपने देखा ही होगा, ये गुलाब सिंह के अंडर इन्होंने काम किया है, इनके नाम पे भी आज जम्मू यूनिवर्सिटी में ऑडिटोरियम है। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Question number fifteen, question number fifteen है which of the following shrine is not in Samba district? आपको पूछा गया है कि इनमें से कौन सा श्राइन है जो Samba district में नहीं है। ठीक है, ऑप्शंस हैं A Narsingh Dev temple, option B है उत्तर बैनी टेम्पल, या फिर ऑप्शन सी है चिची माता टेम्पल और ऑप्शन डी है बाबा सिद्ध गौरिया श्राइन। तो मैं आपको बता दूं इस क्वेश्चन को फ्रेम करने में थोड़ी सी गलती हुई है, तो इसका आंसर रहेगा ऑप्शन ई। ठीक है, ये सब जो है ना ये Samba district में है। तो क्वेश्चन कुछ इस तरह से रहेगा, which of the following shrines ठीक है, इसको मैं कट करके चेंज कर दूंगा पीडीएफ में, तो यहाँ पे रहेगा which of the following shrine shrines, ठीक है, एस लगेगा, shrines are in Samba district, ठीक है, Samba district में है जो, तो आपको याद रखना है नरसिंह देव टेम्पल, उत्तरबैनी, चिच्ची माता टेम्पल, बाबा सिद्ध गोरिया, ये सभी जो हैं ये Samba district में हैं। ठीक है, तो ऑप्शन ई बिल्कुल राइट रहेगा क्वेश्चन नंबर 15 का। इसमें जो चेंजेस हैं वो मैं कर दूंगा। ठीक है, तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। मैंने ये ई ऑप्शन इसलिए लिया था कि जितने भी श्राइन्स हैं यहाँ पे इम्पोर्टेंट, जो टूरिस्ट डेस्टिनेशंस के हिसाब से भी इम्पोर्टेंट है, वो आपको एक ही क्वेश्चंस में याद रहें। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है which are the four traditional towns of Samba district. Samba district के फोर ट्रेडिशनल टाउन्स कौन से हैं? तो ऑप्शंस हैं Samba, विजयपुर, रामगढ़ और साथ में बड़ी ब्राह्मणा। तो मैं आपको बता दूं ऑप्शन ई जो था, जो अभी मैं नहीं पढ़ा, ऑल ऑफ दीज, ये इसका राइट रहेगा ऑप्शन ई। ठीक है, Samba, विजयपुर, रामगढ़ और साथ में बड़ी ब्राह्मणा, ये सारे फोर ट्रेडिशनल टाउन्स हैं Samba district के। तो क्वेश्चन नंबर 16 का ई ऑप्शन बिल्कुल राइट रहेगा। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 17। क्वेश्चन नंबर 17 है Mohargarh fort in which district of J and K. ठीक है, सिंपल है, मैंने आपको यहाँ पे ये बताना था कि मोहरगढ़ फोर्ट है कहाँ पे, तो आपको याद रखना है ये Samba district में है, तो ऑप्शन डी बिल्कुल राइट रहेगा। ठीक है, याद रखना मोहरगढ़ फोर्ट Samba district में। नेक्स्ट क्वेश्चन है Samba district is on the bank of which river. इनमें से कौन सी रिवर के बैंक पर जो Samba district है? क्या वो सतलुज रिवर के बैंक पर है, क्या वो चिनाब रिवर के बैंक पर है, क्या वो ब्यास रिवर के बैंक पर है, या फिर बसंतर रिवर? तो मैं आपको बता दूं इसका राइट रहेगा ऑप्शन डी यानी बसंतर रिवर। ठीक है, बसंतर रिवर के ही बैंक पर Samba district जो है वो सिचुएटेड है। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 19, an 8 day fair organised in Gangwal of Samba district, what is the name of this fair. ठीक है, आपको सिंपली पूछा है एक 8 डे यहाँ पे फेयर होता है, मेला होता है जो ऑर्गेनाइज किया जाता है गंगवाल में Samba district के। ठीक है, तो आपको बताना है ये मेला है कौन सा है, क्या नाम है इसका। ऑप्शंस हैं रात खर्द मेला, ऑप्शन बी है परमंडल मेला, ऑप्शन सी है खीर भवानी मेला और ऑप्शन डी है विश्व मेला। तो मैं आपको बता दूं क्वेश्चन नंबर 19 का हमारा राइट रहेगा ऑप्शन ए, यानी रात खर्द मेला जो है वो यहाँ पे 8 डेज तक चलता है Samba district के गंगवाल में। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number twenty. Question number twenty में हमसे पूछा है Purmandal is situated on which sacred underground river. इनमें से कौन सी सेक्रेड अंडरग्राउंड रिवर पर पुरमंडल जो है वो सिचुएटेड है? तो ऑप्शंस हैं बसंता रिवर, ऑप्शन बी है देविका रिवर, ऑप्शन सी है उज रिवर और ऑप्शन डी है नन ऑफ दीज. तो मैं आपको बता दूं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी का राइट रहेगा ऑप्शन बी, ठीक है। ऑप्शन बी जो है वो बिल्कुल राइट रहेगा। अगर आपने पढ़ा भी होगा शायद ये कि परमंडल जो है वो है देविका रिवर के ऊपर, ठीक है। वो किस तरह से, क्योंकि अगर आपने कभी विजिट किया होगा परमंडल को तो ये आपको सामने नहीं दिखता है, ये अंडरग्राउंड रिवर है। जैसे ही आप वहाँ पे मिट्टी को निकालते हैं तो नीचे से बिल्कुल पानी जो है वो बह रहा होता है, ये एकदम से पानी वहाँ पे निकल जाता है। ये आप कभी भी वहाँ पे विजिट करके देख सकते हैं, ठीक है। तो ऑप्शन बी बिल्कुल राइट रहेगा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी का, और उस रिवर का नाम है देविका, याद रखना, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number twenty one, which place is which place in Samba is also known as Chhota Kashi. इनमें से कौन सी प्लेस है Samba में जिसको छोटा काशी के नाम से जाना जाता है? तो ऑप्शंस हैं चिच्ची माता टेम्पल को, ऑप्शन बी है पुरमंडल को, ऑप्शन सी है उत्तरबैनी को और ऑप्शन डी है नन ऑफ दीज. इनमें से कोई भी ऑप्शन सही नहीं है। तो मैं आपको बता दूं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन का राइट रहेगा ऑप्शन बी। पुरमंडल को ही अगर आप देखोगे तो उसको छोटा काशी के नाम से जाना जाता है, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, question number twenty two. Next question है question number twenty two, Anandpur village of district Samba is also known as. तो किस नाम से जाना जाता है आनंदपुर विलेज को? ऑप्शंस हैं छोटा काशी, ऑप्शन बी है उत्तरबैनी, ऑप्शन सी है नंदपुर और ऑप्शन डी है नन ऑफ दीज. तो मैं आपको बता दूं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू का राइट रहेगा ऑप्शन बी यानी उत्तरबैनी। उत्तरबैनी आपने बहुत बार नाम सुना होगा, इसी को आनंदपुर विलेज के नाम से भी जाना जाता है या फिर आनंदपुर विलेज को उत्तरबैनी के नाम से जाना जाता है, जो कहाँ पे है? Samba डिस्ट्रिक्ट में। तो ऑप्शन बी बिल्कुल राइट रहेगा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू का, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number twenty three, who inaugurated Basantar bridge in Samba. Samba में जो बसंतर ब्रिज बना है बसंतर रिवर के ऊपर, वो आपको बताना है कि किसने इनॉग्रेट किया था। ऑप्शंस हैं राजनाथ सिंह, ऑप्शन बी है अमित शाह, ऑप्शन सी है नरेंद्र मोदी, ऑप्शन डी है राजेंद्र सिंह। तो मैं आपको बता दूं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री का राइट रहेगा ऑप्शन ए यानी राजनाथ सिंह, जो अभी हमारे डिफेंस मिनिस्टर हैं, उन्हीं ने इनागुरेट किया था बसंतर ब्रिज को। और आपको ये भी पूछा जा सकता है कि जो ये बसंतर ब्रिज था ये किस प्रोजेक्ट के अंदर बनाया गया था, तो ये बनाया जा रहा है प्रोजेक्ट संपर्क के अंडर। ठीक है, तो ऑप्शन ए बिल्कुल राइट रहेगा क्वेश्चन नंबर 23 का। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है Rani Suchet Singh stadium is situated on the bank of which river. इनमें से कौन सी रिवर के बैंक पर रानी सुचेत सिंह स्टेडियम जो है वो है। ठीक है, तो मैं आपको बता दूं क्वेश्चन नंबर 24 जो है उसका राइट रहेगा ऑप्शन बी, यानी रवि बसंत, रिवर बसंतर के ऊपर जो है रानी सुचेत सिंह स्टेडियम है। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 25, Samba district shares boundary with. Samba district जो है वो अपनी बाउंड्री शेयर करता है कौन कौन सी डिस्ट्रिक्ट्स के साथ। ऑप्शंस हैं जम्मू, उधमपुर, कठुआ। ऑप्शन बी है जम्मू, रियासी और साथ में उधमपुर, और ऑप्शन सी है जम्मू, उधमपुर, कठुआ। तो गाइस दो ऑप्शन एक जैसे हो गए हैं, सॉरी। तो आपको मैं आपको बता दूं इसका राइट भी ऑप्शन यही है, यानी ऑप्शन ए और साथ में ऑप्शन सी। ठीक है, जम्मू, उधमपुर और कठुआ के साथ ही जो Samba district है वो बाउंड्री शेयर करती है। ठीक है, तो ऑप्शंस ए और बी, ए प्लस सी दोनों रहेंगे राइट इसके। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन फिर से 26 5 लिख दिया, लेकिन ये 26 मान के चलना आप इसको। क्वेश्चन है Mansar lake is situated at which distance from, what distance from Samba district. तो आपको सिंपली पूछा है कि जो मानसर लेक है वो Samba district से कितने डिस्टेंस पर है। ऑप्शंस हैं A ten kilometres, B fifteen kilometres, option C है 22 किलोमीटर्स और ऑप्शन डी है 30 किलोमीटर्स। तो मैं आपको बता दूं क्वेश्चन नंबर 25 का राइट रहेगा ऑप्शन सी, यानी 22 किलोमीटर्स अवे है Mansar lake from Samba district. तो ऑप्शन सी बिल्कुल राइट रहेगा क्वेश्चन नंबर 26 का। ठीक है, 26 है ये क्वेश्चन। तो इसी के साथ जो Samba के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे वो कंप्लीट होते हैं। अब मैं आपको बता दूं जो श्रीनगर से रिलेटेड आपको डाउट्स रहे थे। सबसे पहला डाउट आपको रहा होगा, अभी मैं आपको लेके चलता हूँ।
ठीक है, तो मैं आपको बता दूं डाउट्स थे बच्चों के। सबसे पहले था डाउट एक कि which is the largest city in Jammu and Kashmir, ठीक है, मोस्ट पॉपुलर सिटी। हाँ, ये 21 क्वेश्चन जो था यही बच्चों को मोस्टली डाउट में रहा था कि कौन सी ऐसी सिटी है जो मोस्ट पॉपुलर सिटी है जम्मू एंड कश्मीर की, तो इसका राइट था ऑप्शन सी। ठीक है, अगर आपको सिटी पूछा होगा तो श्रीनगर ही मोस्ट पॉपुलर है। ठीक है, आपने यहाँ पे ये गलती कर देते हो जल्दबाजी में कि आप सिटी की जगह पे डिस्ट्रिक्ट समझ लेते हो। डिस्ट्रिक्ट अगर होगा तो डिस्ट्रिक्ट में जम्मू ही सबसे बड़ी पॉपुलस, मोस्ट पॉपुलस डिस्ट्रिक्ट है, लेकिन यहाँ पे पूछा हुआ है श्री सिटी, तो सिटी अगर आपने श्रीनगर में विज़िट किया होगा तो उसके मुकाबले में मोस्ट पॉपुलस जो सिटी है वो जम्मू एंड कश्मीर में और कोई नहीं है। तो यहाँ पे डाउट मत रखना, most popular city of Jammu and Kashmir is Srinagar. ठीक है, most populous district of Jammu and Kashmir is Jammu, ये याद रखना। ठीक है, नेक्स्ट जो डाउट रहा था, हाँ ये क्वेश्चन था 23, इसमें कैंडिडेट सोच रहे थे कि in 2000 year ago Srinagar was known as, तो ऑप्शन इसका राइट था ऑप्शन बी यानी प्रवन सेनपुरा। प्रवन सेन टू ने ये नाम दिया था 2000 साल पहले। ठीक है, लेकिन आपको कुछ कैंडिडेट्स ये भी सोच रहे थे कि इसको तो पेंड्रथन के नाम से भी जाना जाता है, लेकिन आपको मैंने उसी क्वेश्चंस में ये भी बताया था कि पेंड्रथन 22 किलोमीटर अवे है श्रीनगर की अभी प्रेजेंट मेन सिटी से, बताया था उसी क्वेश्चन में। तो वो जो नाम था, क्या एक ही सिटी को या फिर एक डिस्ट्रिक्ट को डिफरेंट नेम से नहीं जाना जाता है? जाना जाता है। ठीक है, याद रखना 2000 ईयर्स एगो श्रीनगर को प्रवन सेनपुरा के नाम से भी जाना जाता था और पेंड्रथन नाम तो आपको पता ही है अशोका के टाइम पे हुआ था। ठीक है, ये दोनों क्वेश्चंस जो है अगर 2000 ईयर्स पहले लिखा होगा तो आपको प्रवन सेनपुरा लगाना है, और अगर अशोका के द्वारा वहाँ पे लिखा होगा तो वो फिर आप पेंड्रथन लगाओगे। ठीक है, तो ये कुछ डाउट्स थे, और आज की वीडियो में भी अगर आपके कोई भी डाउट्स हैं तो आप मुझे बताना, तो मैं नेक्स्ट वीडियो में उसको क्लियर करने की कोशिश करूँगा। ठीक है, तो इस वीडियो में इतना ही। थैंक यू गाइस. अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करना, क्योंकि इससे हमें मोटिवेशन मिलती है नेक्स्ट वीडियोस को और ज़्यादा परफेक्टली आपके सामने ला, लाने की। ठीक है, तो इस वीडियो में इतना ही। थैंक यू गाइस, जय हिंद।